नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, Rajasthan Bstc exam 2023 को लेकर आज महत्वपूर्ण अपडेट आप सबके लिए निकल के आ रही हैं। दोस्तों, क्या अपडेट हैं दोस्तों, कैटेगरी वाइज व जिलेवार दोस्तों आपको क्या कट ऑफ देखने को मिलेगी। ती, साढ़े तीन लाख से ज़्यादा फॉर्म अभी तक भरे जा चुके हैं दोस्तों। क्या परीक्षा तिथि में बदलाव होगा, एडमिट कार्ड कब तक जारी होंगे दोस्तों, एग्जाम सेंटर को लेकर इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों आप वीडियो को पूरा जरूर देख लेना। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि Rajasthan Bstc की आपको लेटेस्ट जानकारी सबसे पहले चैनल के माध्यम से प्राप्त हो सके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्री डी परीक्षा अट्ठाईस अगस्त को होनी है। पिछले साल आठ अक्टूबर को एग्जाम हुई थी। डीएलएड कॉलेजों का सेशन इस बार नहीं होगा प्रभावित। प्री परीक्षा 40 दिन पहले हो जाएगी आयोजित। पंचानवे परसेंट पर राजस्थान और पाँच परसेंट सीटों पर बाहरी अभ्यर्थियों को मिलेगा मौका। तीन सौ बहत्तर डीएलएड कॉलेजों में छब्बीस या सीटें निर्धारित हैं। इन सीटों पर पीडीएल परीक्षा की मेरिट के आधार पर अभ्यर्थियों को प्रवेश मिलेगा। प्रवेश के राजस्थान के विद्यार्थियों को बेनिफिट होगा क्योंकि पंचानवे परसेंट सीटें राजस्थान निवासियों के लिए रिजर्व रहती हैं। तो अट्ठाईस अगस्त को परीक्षा होनी है दोस्तों। इस भर्ती की लास्ट डेट तीस जुलाई है। अभी दोस्तों आवेदन कर रहे हैं। हर साल पाँच लाख से अधिक विद्यार्थी फॉर्म भरते हैं। इस वर्ष साढ़े तीन लाख से ज़्यादा फॉर्म भरे जा चुके हैं। जैसा कि मैंने आपको कल ही अपडेट कर दिया था कि तीन लाख पचास हज़ार फॉर्म भरे गए हैं। यहाँ पर आप दूसरी अपडेट भी दे सकते हैं। प्री डी एग्जाम अगस्त में होनी है। अब तक साढ़े तीन लाख स्टूडेंट कर चुके हैं आवेदन। तीस जुलाई लास्ट डेट है दोस्तों। तो तीन लाख पचास हज़ार विद्यार्थियों ने अभी तक आवेदन किया है। और अभी दोस्तों आपका सोलह दिन का समय हो चुका है, चार दिन का समय और बाकी है। चार दिन में दोस्तों आपको और भी आवेदन देखने को मिल सकते हैं। अगर बात की जाए दोस्तों बीएसटीसी की तो लगभग पाँच लाख से ज़्यादा फॉर्म भरे जाएंगे। पिछली वर्ष पाँच लाख निन्यानवे हज़ार छात्रों ने फॉर्म भरा था और पाँच लाख तैंतीस हज़ार छात्रों ने दोस्तों एग्जाम दी थी। इस बार भी दोस्तों कुछ इस प्रकार से ही आंकड़े आपको देखने को मिलेंगे। लेवल वन टीचर की योग्यता रखती हैं राज्य के डीएलएड को योग्यताधारी कैंडिडेट शिक्षा प्राइमरी स्कूल में लेवल वन के टीचर के रूप में नियुक्ति देता है। न सिर्फ सरकारी बल्कि प्राइवेट स्कूल के लिए भी डीएलएड ही योग्यता है। तो दोस्तों डीएलएड करने वाले विद्यार्थियों के लिए अच्छी अपडेट ये है कि डीएलएड की जो लेवल वन है दोस्तों उसमें काफ़ी कम यहाँ पर विद्यार्थी हैं, क्योंकि बीएड में प्रत्येक वर्ष डेढ़ लाख विद्यार्थी बीएड करते हैं, जबकि बीएसटीसी मात्र पच्चीस हज़ार विद्यार्थी ही प्रत्येक वर्ष करते हैं। तो इस वजह से दोस्तों बीएसटीसी लेवल वन की जो कट ऑफ रहती है रीट में वो बहुत कम रहती है, इसीलिए छात्र बीएसटीसी की तरफ रुझान ज़्यादा है। लेकिन बीएसटीसी में इस बार आपको कट ऑफ भी ज़्यादा देखने को मिलेगी क्योंकि छात्रों को तैयारी करने के लिए उचित समय मिला है। काफ़ी समय हो चुका है दोस्तों बीएसटीसी का नोटिफिकेशन जारी किए हुए, और इसके अलावा ट्वेल्थ का रिजल्ट भी आ चुका, तो सभी ट्वेल्थ के छात्र भी एग्जाम देने वाले हैं। लगभग इसमें आपको पाँच लाख से ऊपर छः लाख के आसपास फॉर्म देखने को मिलेंगे बीएसटीसी में। अब बीएसटीसी के दोस्तों एग्जाम सेंटर बुक करने को लेकर जल्द ही नोटिस जारी होगा इसी सप्ताह में, और एडमिट कार्ड सात दिन पहले 21 अगस्त को जारी हो जाएंगे बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो दोस्तों आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, अपनी तैयारी करते रहें। जनरल ओबीसी वाले कम से कम 390 प्लस की तैयारी करें और एससी एसटी वाले कम से कम दोस्तों आप 360 प्लस की तैयारी करें और E W S M B C वाले मिनिमम 370 प्लस की तैयारी करेंगे, तभी आपको बीएसटीसी में कॉलेज मिल पाएगी। आज के लिए दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।